नमस्कार। स्वागत है आप सभी छात्र छात्राओं का, पाठकों का मेरे YouTube चैनल पर। आप सभी की आवश्यकता के आधार पर ही आज हिंदी की साहित्यिक पत्रकारिता पर मैं वीडियो बना रही हूँ। इस कड़ी का ये सबसे पहला वीडियो है। बहुत से कॉलेजों में, बहुत से पाठ्यक्रमों में हिंदी की साहित्यिक पत्रकारिता एक इकाई है और मेरे पास लगभग पाँच से सात या उससे ज़्यादा छात्र छात्राओं का इस विषय पर कमेंट्स में, कमेंट्स द्वारा या पर्सनली जो है मुझे उन्होंने कहा कि हिंदी की साहित्यिक पत्रकारिता पर मैम वीडियो बना दीजिए। तो इसी का मैं आज आरंभ कर रही हूँ। तो हिंदी की जो साहित्यिक पत्रकारिता है उसका आरंभ भारतेंदु हरिश्चंद्र द्वारा संपादित पत्रिका कवि वचन सुधा से माना जाता है। इसका प्रकाशन 15 अगस्त अठारह सौ सड़सठ में प्रारंभ हुआ था। कवि वचन सुधा के आरंभिक दिनों में भारतेंदु हरिश्चंद्र हिंदी के प्राचीन कवियों की रचनाएँ प्रकाशित करते थे। कवि वचन सुधा में आरंभ में जैसे चंद बरदाई का रासो, कबीर की साखी, जायसी के पद्मावत के कुछ अंश, बिहारी के दोहे, देव का अष्टयाम और दीनदयाल गिरी का अनुराग बाग आदि कुछ रचनाएँ प्रकाशित हुई थीं। लेकिन जल्द ही पत्रिका में नए कवियों को भी स्थान मिलने लगा और इसके साथ साथ पत्रिका में के माध्यम से भारतेंदु जी पीड़ित जनों के प्रति संवेदना व्यक्त करते थे, नर नारी समानता पर बल देते थे और साथ साथ साहित्य भी पत्रिका में प्रकाशित करते थे। इनकी पत्रिका में समाचार, यात्राएँ, ज्ञान, विज्ञान, धर्म, राजनीति, समाज विषयक लेख प्रकाशित हुआ करते थे। और इसी पत्रिका में अंग्रेजी शासन के विरोध में लगातार टिप्पणियाँ भी प्रकाशित होती थी, जिनका कि बहुत ज़्यादा महत्व है। यहाँ पर उन सारे टिप्पणियों की बात करना संभव नहीं है क्योंकि वीडियो की एक सीमा है और आपको एक पूरे इतिहास की बात कर रहे हैं हिंदी साहित्यिक पत्रिका का, तो थोड़े-थोड़े अंशों को छूते हुए मैं इस हिंदी साहित्यिक पत्रकारिता के इतिहास को आगे बढ़ा रही हूँ। तो अंग्रेजी शासन के प्रति लगातार इसमें टिप्पणियाँ प्रकाशित होती रहती थी और इसी क्रम में कवि वचन सुधा में प्रकाशित एक लेख जो कि बहुत महत्वपूर्ण है, भूतही इमली का कनकौआ, लेख का नाम है भूतही इमली का कनकौआ। इस पर ये लेख प्रकाशित हुआ जो कि अंग्रेजी शासन के विरोध में था और राजा सितारे हिंद ने उस समय जो उस समय के वर्तमान गवर्नर थे उनसे जो है इस लेख के से संबंधित शिकायत कर दी थी।
और बाकी जो कसर बची हुई थी वो मर्सिया के प्रकाशन ने पूरी कर दी थी। तो मर्सिया भी जो है अंग्रेजी शासन के विरोध में लिखा गया एक लेख था, मतलब ये कह सकते हैं कि आप व्यंग रूप में इसे लिखा गया था, तो जिससे अंग्रेजी शासन का क्रोध बढ़ गया। 20 अप्रैल 1874 में इस विषय पर स्पष्टीकरण भी छापा, किंतु इसका कोई लाभ नहीं हुआ। सरकार और सरकार के भक्तों ने कवि वचन सुधा को खरीदना, पढ़ना और अपने पास रखना बंद कर दिया। इससे कवि वचन सुधा को तो बहुत ज़्यादा आर्थिक नुकसान हुआ और भारतेंदु ने भी अंग्रेजी हुकूमत की जो मानद उपाधि में जो कार्यरत थे, वो दंडाधिकारी के पद पर कार्यरत थे, वो पद भी उन्होंने त्याग दिया। उसके बाद ही भारतेंदु जी ने विलायती कपड़ों के बहिष्कार की अपील करते हुए स्वदेशी का जो प्रतिज्ञा पत्र 23 मार्च 1874 में कवि वचन सुधा में प्रकाशित किया, वह समूचे हिंदी समाज का प्रतिज्ञा पत्र बन गया। तो कवि वचन सुधा में प्रकाशित जो ये पत्र है 28 सॉरी 23 मार्च 1874 का, ये बहुत ही महत्वपूर्ण है क्योंकि इसमें जो है विलायती कपड़ों के बहिष्कार से संबंधित है। तो इसी तरह पत्रिका जो है लगभग सात वर्षों तक भारतेंदु जी ने इसका संपादन किया, इसका प्रकाशन किया और उसके बाद इन्होंने इस पत्रिका को जो है अपने मित्र चिंतामणि धड़फले को सौंप दिया। और बाद में इन्होंने हरिश्चंद्र मैगजीन का प्रकाशन आरंभ किया। हालांकि उस समय हरिश्चंद्र मैगजीन जो है 1873 से ही प्रकाशित हो गई थी, लेकिन बाद में इन्होंने जो अपना पूरा जो ध्यान था, पूरा संपादन का जो कार्य था, वो इन्होंने हरिश्चंद्र मैगजीन के लिए ही किया और कवि वचन सुधा को इन्होंने चिंतामणि धड़फले यानी कि अपने मित्र को सौंप दिया। तो ये हिंदी साहित्यिक पत्रिका का जो आरंभ था, ये आरंभिक पत्रिका है कवि वचन सुधा, और इसके बाद हम इसमें हरिश्चंद्र मैगजीन के बारे में पढ़ेंगे और उसके बाद फिर अन्य पत्रिकाओं के इतिहास पर दृष्टि डालेंगे। तो आज ये आरंभिक वीडियो है, तो आप सब बताइएगा कि आपको ये जानकारी कैसी लगी और आगे मैं कोशिश करूंगी कि हिंदी की जो साहित्यिक पत्रकारिता की जो इकाई है, इसको मैं वीडियो के माध्यम से पूरा आपके सामने लाने ला सकूं। तो वीडियो देखने के लिए आप सभी का बहुत बहुत धन्यवाद।